Durgesh class me aap sabhi का स्वागत है। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें। जानते हैं बिहार कर्मचारी चयन आयोग का अपडेट क्या है। तो सामान्य प्रशासन विभाग के अंतर्गत आशु लिपिक के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु पूर्व प्रकाशित विज्ञापन संख्या two zero zero one zero one one six के क्रम में कट ऑफ डेट एक आठ दो हज़ार छः के आधार पर संशोधित विज्ञापन। बिहार कर्मचारी चयन आयोग के ज्ञापक उनतीस सौ दिनांक सत्ताईस नौ दो हज़ार सोलह के आलोक में दिनांक अट्ठाईस नौ दो हज़ार सोलह को सामान्य प्रशासन विभाग के अंतर्गत आशु लिपिक के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन प्रकाशित की गई थी। इस विज्ञापन में कम में कट ऑफ तिथि एक आठ दो हज़ार सोलह के आधार पर पूर्व प्रकाशित विज्ञापन के क्रम में विज्ञापन प्रकाशित की जा रही है। विज्ञापन संख्या two zero zero one zero one one six सामान्य प्रशासन विभाग के अंतर्गत बिहार सचिवालय आशुलिपिक सेवा के निम्नांकित रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य उम्मीदवारों से ऑनलाइन आवेदन आयोग की website B S S C dot B I S dot N I C in पर आमंत्रित किए जाते हैं। ऑनलाइन आवेदन भरने की विस्तृत जानकारी आयोग के वेबसाइट पर उपलब्ध है। वैसे अभ्यर्थी जो इस नियुक्ति हेतु पूर्व में आवेदन समर्पित कर चुके हों, पुनः आवेदन सबमिट करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आरक्षित श्रेणी यथा S C, S T, M B C, B C के जिन अभ्यर्थियों की श्रेणी कोटि पूर्व प्रकाशित विज्ञापन के बाद बदल गई हो तो वे अपने पूर्व के आवेदन को निबंधन संख्या एवं जन्मतिथि से लॉग इन लॉग इन कर अद्यतन श्रेणी जाति भर सकते हैं। यहाँ आप देखें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन दिनांक देख सकते हैं तीस मार्च 2019 तक है। कुल रिक्तियाँ हैं, कुल रिक्तियाँ हैं अनुसूचित जाति में साठ हैं और अनुसूचित जनजाति में चार हैं। उसके बाद अत्यंत पिछड़ा वर्ग सत्तर हैं। उसके बाद पिछड़ा वर्ग में पिछड़ा वर्ग में तिरालीस हैं, पिछड़ा वर्ग महिला में नौ है, अनारक्षित में एक सौ चालीस हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं शैक्षणिक योग्यता आप देख सकते हैं क्या क्या है। शैक्षणिक योग्यता इंटरमीडिएट होना चाहिए। तकनीकी योग्यता में आशुलेखन एवं कंप्यूटर टंकन, कंप्यूटर के बेसिक वर्ड्स प्रोसेसिंग का ज्ञान होना चाहिए। उसके बाद वेतनमान देखते हैं। वेतनमान बावन सौ बीस हज़ार दो सौ रुपये एवं ग्रेड पे चौबीस सौ रुपया है।
और उम्र सीमा, यहाँ उम्र सीमा देखते हैं, दिनांक एक आठ दो दो हज़ार छः के आधार पर निर्धारित की जाएगी। आयु न्यूनतम अठारह वर्ष होना चाहिए और अधिकतम आयु सीमा अनारक्षित वर्ग पुरुष के लिए सैंतीस, अनारक्षित वर्ग महिला के लिए चालीस, पिछड़ा व अत्यंत पिछड़ा वर्ग महिला के लिए चालीस, अनुजाति एवं अनुजनजाति महिला पुरुष के लिए बयालीस। फिर आगे देखते हैं, यहाँ देखते हैं चयन की प्रक्रिया। चयन की प्रक्रिया में सुयोग्य उम्मीदवारों का चयन आयोग द्वारा लिखित परीक्षा, इंटर स्तरीय एवं व्यवहारिक परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। आयोग द्वारा लिखित प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर विज्ञापित रिक्तियों के पाँच गुना, यहाँ पे पाँच गुना यहाँ लिखा गया है कि पाँच गुना सफल अभ्यर्थियों को कोटिवार की सूची तैयार की जाएगी, जिन्हें व्यवहारिक जांच परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा, इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। व्यवहारिक जांच परीक्षा के सफल अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर कोटिवार अंतिम मेधा सूची तैयार की जाएगी। उसके बाद यहाँ देखते हैं लिखित परीक्षा सामान्य ज्ञान का होगा, जिसमें इंटर स्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सामान्य अध्ययन प्रश्नों की संख्या टोटल पचास होगी, टोटल पचास होगी। उसके बाद सामान्य विज्ञान गणित प्रश्नों की संख्या पचास होगी और मानसिक क्षमता जांच इसमें टोटल पचास अंकों की होगी। और यहाँ लिखा है कि प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं बहु बहुविकल्पीय होंगे। प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक निर्धारित है तथा प्रत्येक गलत के लिए एक अंक की कटौती की जाएगी। परीक्षा की अवधि परीक्षा की अवधि देखें तो दो घंटा पंद्रह मिनट की होगी। यहाँ देखते हैं लिखित परीक्षा के सिलेबस निम्न प्रकार से होंगे। सिलेबस इसका क्या होगा तो यहाँ देखें खंड क में समान अध्ययन, इसमें प्रश्नों का उद्देश्य अभ्यर्थियों के आसपास वातावरण, सामान्य जानकारी, समाज में अनेक अनुप्रयोग के संबंध में योग्यता की जांच करना होगा। वर्तमान घटना और दिन प्रतिदिन घटनाओं के सूक्ष्म अवलोकन तथा उनके प्रति वैज्ञानिक दृष्टिकोण जैसे मामलों की जानकारी संबंध ऐसे प्रश्न भी शामिल किए जाएंगे जिनके बारे में जानकारी रखने की किसी भी शिक्षित व्यक्ति से अपेक्षा की जाती है। इसमें यहाँ विशेष बात ये देख लें कि इस, इसमें बिहार बिहार का भी प्रश्न आ सकता है। भारत और इसके पड़ोसी देशों से यथा संभव प्रश्न पूछे जा सकते हैं। उस, उसके बाद यहाँ देखें समसामयिक विषय जैसे वैज्ञानिक प्रगति, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, भारतीय भाषा, लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल खेल महत्वपूर्ण घटनाएं, भारत और, और उनके पड़ोसी देश के साथ संबंध, सामान्य विज्ञान पूछे जा सकते हैं मैट्रिक स्तर के, और गणित, संख्या पद्धति इत्यादि ईटीसी जो भी हैं। उसके बाद यहाँ देखें व्यवहारिक जांच के लिए देखें यहाँ हिंदी श्रुति लेख की 80 शब्द प्रति मिनट की गति से 4 मिनट तक का लेखापन द्वारा जांच की जाएगी। लेखापन प्रारंभ करने से पूर्व 1 मिनट का लेखापन जांच दिया जाएगा। श्रुति लेखन टंकित करने हेतु 20 मिनट का समय दिया जाएगा। इसके अतिरिक्त उम्मीदवारों का टंकन आरंभ करने से पूर्व 2 मिनट का समय शुद्धि हेतु दिया जाएगा। श्रुति लेख टंकन में शुद्धि टंकन हेतु निर्धारित समय अंतर्गत करनी होगी। श्रुति लेख के टंकन में उत्तीर्ण होने के लिए 10% से अधिक गलतियां नहीं होनी चाहिए। 10% से ही इन्होंने बताया कि अधिक गलतियां नहीं होनी चाहिए, अन्यथा उन्हें अयोग्य करार दिया जाएगा। श्रुति यहाँ देखें, श्रुति के अतिरिक्त उम्मीदवारों को हिंदी में 30 शब्द प्रति मिनट की गति से 300 शब्द को 10 मिनट में कंप्यूटर पर टंकित करना होगा। इसमें उत्तीर्णता प्राप्त करने के लिए 1.5 में 1.5% से अधिक गलतियां नहीं होनी चाहिए, अन्यथा उन्हें अयोग्य करार दिया जाएगा। यहाँ पे देखें क्वालिफाइंग मार्क्स क्या रखा है इन्होंने, सामान्य वर्ग के लिए 40%, पिछड़ा वर्ग पिछड़ा वर्ग बीसी के लिए 36.5%, अति पिछड़ा वर्ग के लिए 34%, अनुजाति के लिए 32% और महिला वर्ग के लिए भी 32% इन्होंने रखा है। यहाँ देखें कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग संपर्क सामान्य प्रशासन विभाग बिहार के पत्रांक सड़सठ जीरो छः दिनांक एक दस दो हज़ार दो हज़ार आठ के अनुसार दिव्यांग अभ्यर्थियों को न्यूनतम अर्हता बत्तीस प्रतिशत होगी। दिव्यांग जो है उनको अर्हता के लिए बत्तीस परसेंट किया गया है। यहाँ देख लें परीक्षा शुल्क, परीक्षा शुल्क क्या रखा है आयोग ने। सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अभ्यर्थियों के लिए छः सौ रुपया, अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे डेढ़ सौ रुपया, बिहार राज्य के बाहर के सभी श्रेणी अभ्यर्थियों के लिए छः सौ रुपया, सभी श्रेणी दिव्यांगों के लिए यहाँ पे एक सौ पचास रुपया। अब आगे चलते हैं, ये सब आप देख सकते हैं। वीडियो को शुरू से लेके आप लास्ट तक देखें तभी आपको पता चलेगा। और उसके बाद इन्होंने आरक्षण के भी बारे में बताया, आप इसे भी पढ़ लें।
ये लास्ट में इन्होंने लिखा है अंतिम तिथि कब तक है। ऑनलाइन आवेदन जमा करने की तिथि सात मार्च 2019 से 6 अप्रैल 2019 की रात्रि ग्यारह बज के उन ग्यारह बज के उनसठ मिनट ग्यारह बज ग्यारह बजकर उनसठ मिनट बजे तक निर्धारित है। अन्य किसी भी माध्यम से भेजे गए आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन पत्र की प्रति बिहार कर्मचारी चयन आयोग कार्यालय को भेजने की आवश्यकता नहीं है। इन्होंने स्पष्ट लिख दिया है कि कि ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि है वो वो सात लगभग एक महीना का इन्होंने समय दिया है, जो ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक उनके वहाँ समय जो निर्धारित किया गया है। अन्य किसी भी माध्यम से भेजे गए माने स्पीड पोस्ट या किसी भी डाक माध्यम से वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र की प्रति को बिहार कर्मचारी चयन आयोग कार्यालय में जमा करने की कोई आवश्यकता है आवश्यकता नहीं है। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबाना न भूलें, ताकि आपको ऐसे ही BSSC से रिलेटिव अपडेट आपको समय समय तक पहुंच सके।